नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं जिस स्थान पे खड़ा हूं ये एक ग्रामीण क्षेत्र है और आज मेरा जो वीडियो का उद्देश्य है, जो मेरा आज इस वीडियो को बनाने का ख़ास तौर पर उद्देश्य है, वो एक ऐसी परंपरा को लेकर है जिसके बारे में आज की युवा पीढ़ी को बहुत सी जानकारी नहीं रहती है। उनको ये जानकारी प्राप्त हो, उनके परिवार को लोगों को ये जानकारी प्राप्त हो, इसके उद्देश्य से मैंने ये ब्लॉग तैयार किया है। मैं ये वीडियो तैयार कर रहा हूँ। आज मैं एक ग्रामीण क्षेत्र में पहुँचा हूँ और आज मेरा यह वीडियो बनाने का जो उद्देश्य है वह यह था कि एक ऐसा पर्व आता है। वैसे तो भारत में ऐसे अनेकों पर्व आते हैं, हर धर्म हर समाज का एक न एक अच्छा पर्व आता है, खुशी का पर्व आता है। उसी प्रकार राष्ट्रीय पर्व भी दो आते हैं, जो कि एक तो 15 अगस्त होता है और एक 26 जनवरी रहता है। ये राष्ट्रीय पर्व है हमारे। उसी के साथ जो पारंपरिक पर्व है, जो धार्मिक पर्व है, जो हर एक समुदाय के लोग मनाते हैं, उसी से संबंधित एक पर्व ऐसा रहता है जो कि किसानों से जुड़ा रहता है। किसान की वह जो रीढ़ की हड्डी रहती है, वह जो पशु रहता है, जो एक बैल के रूप में रहता है, जो एक गौ माता रहती है, जो भैंस रहती है, जो कि वो अपने घरों में उसको पालते हैं, उसका दूध का उपयोग करते हैं। और साथ में जो सबसे महत्वपूर्ण होता है बैल, जिसके कारण एक बहुत ज़्यादा किसान उसके ऊपर आश्रित रहता है। आज उस से संबंधित एक महत्वपूर्ण पर्व मनाया जाता है, जिसको लेकर मैं आज इसको तैयार कर रहा हूँ। मेरे पास जो भी जानकारियाँ होंगी, जो भी मैंने जानकारी कलेक्ट किया है, लोगों से पूछा है, बड़े बुजुर्गों से पूछा है, युवाओं से, महत्वपूर्ण पर्व है जो किसानों से जुड़ा हुआ है और जिसको बहुत ही महत्वपूर्णता से, बहुत ही पारंपरिक रूप से मनाया जाता है, वह पर्व है पोला का।
ऐसा एक पूछा है।
आखिरी में पोला पर्व क्यों manate हैं, ये एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न खड़ा हो जाता है। बहुत से लोगों को जो भी अपनी जानकारी रहती है उसके आधार पर वो लोग करते हैं, लेकिन मैंने भी आज यह जानने का प्रयास किया और आपको वीडियो में बताने का प्रयास किया कि आखिरी में पोला पर्व क्यों manate हैं। तो मैं आज इस वीडियो में आपको वह सब जानकारी दूंगा। आज मैं आपको जिस ग्रामीण क्षेत्र में आया हूँ, जिस ग्रामीण क्षेत्र के लोगों से मैंने जानकारी प्राप्त किया है, मैं वो आपको दिखा रहा हूँ। आप अभी मेरे यहाँ देख रहे होंगे पीछे पीछे कि यह जो जानवर है, यह जो जानवर अभी आपको दिख रहा है, ये जो तैयार हुए जानवर है वो दिख रहे हैं आपको आते जाते हुए। यहाँ पे ऐसे अनेकों आपको जानवर दिख रहे हैं। यह सब जानवर किसानों से हैं, किसानों के पाले हुए जानवर हैं। और आज इन लोगों का ऐसा महत्वपूर्ण पर्व आ रहा है इन जानवरों के लिए। इन जानवरों का एक महत्वपूर्ण पर्व है पोला का, कि आखिरी में पोला पर्व क्यों मना रहे हैं, क्यों इन जानवरों की इतनी पूजा पाठ की जा रही है, क्यों इन लोगों को इतना महत्व दिया जा रहा है, ऐसी क्या परंपरा है, ऐसा क्या वो दिन है कि जिसके कारण इनको इतना सम्मान और महत्वपूर्ण दिया जा रहा है। वैसे तो जानवरों को हमेशा सम्मान मिलता है, गाय को हमेशा सम्मान मिलता है, उसी प्रकार से कहीं ना कहीं ऐसी कोई बात है कि जिसको लेकर इतना महत्वपूर्ण दिन, इतनी खुशी मनाई जाती है, इतना ज़्यादा आनंद किया जाता है, बाजे बजाए जाते हैं, इनको सजाया संवारा जाया जाता है, इनको इतनी खिलाया जाता है, इनके लिए नए नए पकवान बनाए जाते हैं। ऐसी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। फ़िलहाल मैं अब आपको अपनी बात को यहाँ रोकते हुए मैं आगे बढ़ता हूँ और उन पशुओं को आपके सामने लाऊंगा जिनको कितनी खूबसूरती से सजाया और संवारा गया है। इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा कि जिससे लोगों को इन वीडियो के बारे में अधिक से अधिक जानकारी लगे। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है Neeraj Barghat और आप Neeraj Barghat को सहयोग कीजिए, आप साझेदारी बनिए, आप मेरे दोस्त बनिए, जिससे कि हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। मेरे साथ मेरी इस टीम को अंग है जो कि एक अंबर पाठक है, एक यश तिवारी है और भी मेरे ऐसे छोटे छोटे टीम के मेंबर हैं जो कि बहुत प्रयास करते हैं। हम लोग रात दिन प्रयास करते हैं, कुछ ना कुछ सोचते हैं कि आपके लिए क्या नया वीडियो लाएं। इसलिए आपसे अनुरोध निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब मैं आपको लेके चलूँगा और सीधे उन बैलों के पास लेके चलूँगा जहां बैलों को सजाया जा रहा है, संवारा जा रहा है और उसके बाद उनको कितनी अच्छे से यहाँ लाया जाता है। तब मैं आपको बताऊंगा कि पोला क्यों और कब और किस लिए मनाया जाता है। तो आइए हम चलते हैं सीधे गौ माता की गोद में। ऐसा कि मैं आपको बताया कि यह घर में प्रत्येक किसान अपने अपने घर में इसी प्रकार से सबको सजाते हैं। सबसे पहले सुबह उठ के इन पूरे जानवरों को, पशुओं को धोया जाता है, इनको नहलाया जाता है अच्छे से अच्छा इनको। उसके बाद इन सभी पशुओं को, चाहे वो कोई भी पशु हो, उन सभी को तैयार किया जाता है। ख़ास तौर पे आज बैलों को विशेष तौर पर उनको नहलाया गया है। विशेष तौर पर आज उनकी सजाया जा रहा है और सजाकर इन सभी को उसी जगह पर लाया जाएगा जहाँ पर पूरे गांव की बैल जोड़ी पहुंचने वाली है। बैल जोड़ी जो आप देख रहे हैं, ये हमारे इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए छोटू भाई टिकारी वालों ने हमें मदद किया है और अपनी जोड़ी को आज हमें आपके सामने दिखाया है। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि एक बहुत महत्वपूर्ण जो त्यौहार होता है, जो हमारे क्षेत्र में किसानों से जुड़ा हुआ रहता है, जो उसके पाले हुए पशु से जुड़ा रहता है। वैसे तो साल में हमेशा उस पशु की सेवा की जाती है, हमेशा उसको सम्मान दिया जाता है, लेकिन आज का वो दिन पड़ता है जिस दिन उसको विशेष तौर पे कुछ ज़्यादा ही सम्मान दिया जाता है, ज़्यादा ही सजाया जाता है। वैसे तो उनको आज के अलावा दीपावली के टाइम पर भी सजाया जाता है, उनकी रन रौनक की जाती है, उनको खिलाया जाता है। इसी प्रकार दो तीन ऐसे त्यौहार और पर्व पड़ते हैं जब भी उनको सम्मान और पर्व दिया जाता है। आज मैं जिस पार्ट को लेके आया हूँ वह पार्ट है pola kyu manate हैं, पोला पर्व को क्यों मनाते हैं। आज मैं आपको ऐसी जगह पे लेके आया हूँ कि जहाँ पर आप देखेंगे कि मेरे साथ इस वीडियो में मेरे को जो इतना ज़्यादा सहयोग और मार्गदर्शन मिल रहा है वह इन जोड़ियों के कारण मिल रहा है। आज आप देख रहे होंगे मेरे साथ यह बैल जोड़ी खड़ी हुई है जिसको आज बहुत खूबसूरती से सजाया गया है, बहुत खूबसूरती से संवारा गया है। इसके परिवार का जो इसका मालिक है, जो इनके मुखिया है, जो इनकी देख रेख और रखरखाव करते हैं, उनके द्वारा सबसे ज़्यादा इनको आज खूबसूरती से सजाया गया है। आप देख रहे होंगे इन बैलों को कि हर प्रकार से जितना अच्छा हो सकता है उतना अच्छे सजाने का प्रयास किया जाता है। सबसे महत्वपूर्ण है कि आज इनको सजाया क्यों गया है। आज इनको इसलिए सजाया गया है कि आज इनके खुशी का दिन है। आज इनको इसलिए सजाया गया है कि आज इनकी आवभगत करने का दिन है। आज जो पोला पर्व है, मैं उसके बारे में आपको बता दूं कि इन बैलों के कारण सबसे ज़्यादा जो इनका सहयोग मिला है वो इन किसानों को मिला है। इन किसानों को इन बैलों ने इतना सहयोग दिए हैं, इतना ज़्यादा मदद किए हैं कि जब ये ऊपर वाला बरसता है और जब इसकी शुरुआत होती है और जब हमारे किसानी के मामले में जब कीचड़ मचाया जाता है, खार बोई जाती है, धान लगाने की तैयारी की जाती है, उस टाइम से ही यह बैल इन किसानों की जो आपको देख रहे हैं आजू बाजू खड़े हैं, इन किसानों की मदद करने के लिए तैयार हो जाता है।
क्योंकि सबसे पहले इन बैलों के माध्यम ही से कीचड़ मचाया जाता है, जो कि इतने इतने गड़के चलते हैं, इतनी इतनी नीचे गाड़ के ऐसी खार चलती है नागर, उसके कारण यह बैल लोग अपना आगे हिम्मत जुटाते हैं, कीचड़ मचाते हैं। साथ में ये बैल लोग पहरा जब लगता है उस टाइम भी ये बैल उनकी मदद करता है और उस मदद के साथ साथ जब पूरा परा का सीजन हो जाता है, जब पूरा एक परा लग के तैयार हो जाता है, उस टाइम ये पशु पूरी तरह अपने आप को संतुष्ट और शांत समझता है। क्योंकि जितना किसान इनके लिए तैयार खड़ा है उतना ही ये पशु मूक जानवर जरूर है, लेकिन ये किसान की भाषा को समझता है। आज यह किसान के साथ खड़ा है और किसान इसके साथ खड़ा है। और जब पूरी तरह परा जो होता है किसानों का वो खत्म हो जाता है, जब पूरी तरह पूरे गांव में एक एक व्यक्ति का परा खत्म हो जाता है, उस वक्त पूरा एक त्यौहार पास में जाता है। और ऐसी मान्यता है कि यह जो पोला पर्व जो है उसकी एक मान्यता ये भी मैं आपको बता दूं कि भाद्र पक्ष की जो अमावस्या पड़ती है, भाद्र पक्ष की जो अमावस्या पड़ती है उस दिन ही ये पोला पर्व मनाया जाता है, उसके पहले और आगे नहीं मनाया जाता। इसकी एक मान्यता ये भी है कि यह जो पर्व है यह जब पूरी तरह सबका परा खत्म हो जाता है, कीचड़ मच जाता है, पूरी तरह किसान संतुष्ट हो जाता है, उस टाइम जब इन जानवरों को संतुष्टि के लिए, इनका धन्यवाद देने के लिए, इनका आभार व्यक्त करने के लिए, इनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए ये पोला पर्व मनाया जाता है कि आज इस मूक जानवर के कारण, इस पशु के कारण ही ये किसान इतना खुश हुआ कि इन्हें इनकी सेवा की और इनको आज सजाकर इनको खीर, पूड़ी, हलवा और जितनी अच्छी अच्छी चीज़ हो सकती है सब इनको खिलाने का इन्होंने प्रयास किया। क्योंकि आज ये जानवर था, आज ये पशु था, तो आज इनका पहरा लगा। आज ये जानवर था, ये पशु था, तो आज इनका कीचड़ मचा। और अब जब ये आज पर्व हुआ है पोला का, तो इसलिए इनको मनाया जाता है कि यह इनके ही कारण अब हमारी जो आने वाली फसल है, जो आने वाला जो धान की फसल है, वो अच्छी से अच्छी होएगी। इस उम्मीद और विश्वास के साथ किसान ने इसकी सेवा की है। एक पक्ष था, एक मान्यता है, एक धार्मिक मान्यता यह है कि ये भाद्र पक्ष की अमावस्या पड़ती है, उस दिन इनका त्यौहार मनाया जाता है। एक मान्यता यह है कि किसान का परा खत्म हो जाता है तो उसके कारण इनकी आभार और धन्यवाद व्यक्त करने के कारण इनका त्यौहार किया जाता है। ये दो मान्यता जाती। तीसरा आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो पोला पर्व है, जिस ज़िले से मैं आपको बात कर रहा हूँ, जिस ज़िले से मैं आपको वीडियो लाइव दे रहा हूँ, मैं आपको बता दूं कि यह हमारा जो क्षेत्र है यह महाराष्ट्र से समीप है छत्तीसगढ़ से लगा हुआ है। इन दो प्रांतों में सबसे ज़्यादा पोला पर्व मनाया जाता है। तीसरा मैं आपको बता दूं कि ऑल इंडिया में सबसे ज़्यादा कर्नाटक, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़, तीन जगह पर पोला का पर्व सबसे ज़्यादा महत्वपूर्णता से मनाया जाता है। और उसी से लगा हुआ जो एमपी का क्षेत्र है, जो एमपी से लगे हुए ज़िले हैं, वहाँ पर भी इस पोला को महत्व दिया जाता है, क्योंकि यह क्षेत्र और वह क्षेत्र किसानों से लगा हुआ है, किसानों से जुड़ा हुआ क्षेत्र है, इसलिए इनका उतना ज़्यादा सम्मान और महत्व बढ़ जाता है। यह दो कारण, एक भाद्र पक्ष की जो अमावस्या पड़ती है उस दिन पोला मनाया जाता है। दूसरा है कि किसान लोग अपनी पूरी फसल से कीचड़ मचा के, परा लगा के जब फुर्सत होता है तो इनको धन्यवाद ज्ञापित करने के लिए पोला मनाया जाता है। ये दो मान्यताएं हैं। इस दिन आपको बता दूं कि पोला के दिन गांव में एक स्थान तय किया जाता है जो कि पुराना पारंपरिक रहता है। उस जगह पर वहाँ की मिट्टी तय की जाती है। उस मिट्टी को गांव के लोग लेके आते हैं। गांव के लोग उस मिट्टी को जब लेके आते हैं तो उससे घर में छोटा मोटा एक खिलौना जैसे गाय बैल को बनाया जाता है, एक पशु को बनाया जाता है, उसकी भी घर में पूजा की जाती है। उसी के साथ आजकल एक लकड़ी के घोड़े जैसे बना के बैलों को बनाकर भी बेचा जाता है, उसकी भी घर में पूजा की जाती है और साक्षात इन पशु की भी पूजा की जाती है। यह सब मान्यता के साथ साथ चलता है। फिर गांव में एक जगह इकट्ठे हुआ जाता है। इसी प्रकार का एक बहुत बड़ा ग्राउंड रहता है, जिस जगह पर मैं आज खड़ा हूँ वहाँ पर पूरे गांव के पशु आते हैं, पूरे बैल आते हैं। उन बैलों के साथ एक लाइन से लाइन अप किया जाता है। वहाँ पर एक तोरण बांधी जाती है। वहाँ पर गांव के जो मुखिया रहते हैं, जो पुराने लोग रहते हैं, उनके घर से पूजा की थाली आती है। उस पूजा की थाली के माध्यम से एक एक जानवर की पूजा की जाती है, आरती उतारी जाती है। उसके बाद एक जो तोरण बनाई जाती है, पत्ते रहते हैं जो आम के पत्ते, उन पत्तों के माध्यम से एक तोरण बांधी जाती है। और जब पूरी तरह पूजा और पाठ से जब तब तैयार हो जाते हैं, ये जानवर तैयार हो जाता है, मालिक तैयार हो जाता है, पूजा पाठ हो जाती है। उसके बाद कुछ जगह पे, कुछ जगह की परंपरा है कि वहाँ पर बैलों को जब वहाँ से छोड़ा जाता है तो उसके जो मालिक रहते हैं वो लोग दौड़ा के अपने घर लेके जाते हैं। एक प्रतियोगिता जैसी होती है, एक रेस जैसी होती है। कुछ जगह पे उनको दौड़ाया नहीं जाता, क्योंकि यह जानवर वैसे ही इतने दिन इनके साथ तीन चार महीने मेहनत किए थे, इसलिए इनको दौड़ाया नहीं जाता। धीरे धीरे इनको आराम से घर ले जाया जाता है। इनको घर ले जाने के बाद इनकी पूजा पाठ की जाती है। इनके घर जो महिलाएं रहती है वो पूरी तरह इनको सम्मान देती है, इनका पैर धुलाती है, इनको तिलक करती है और इनके अच्छे अच्छे पकवान कराती है।
साथ में जब गांव के जो बड़े बुजुर्ग रहते हैं और जो गांव के युवा लोग रहते हैं, वो अपने अपने घर से निकलकर प्रत्येक घर में जाते हैं और चावल का तिलक एक एक बड़े बुजुर्गों को लगाकर उनके पैर पड़कर उनका आशीर्वाद लेते हैं और इस पशु का आशीर्वाद लेते हैं कि जो फसल आज उन किसानों ने लगाया है वह फसल सबसे ज़्यादा अधिक से अधिक उनकी जो उनने मेहनत किया है उसका फल उनके मिले। इसके साथ ही ये पोला पर्व को मनाया जाता है।
आज मैं आपको
पोला के बारे में बताया। अब मैं आपको इन बैलों को जो सजाया हुआ मैं आपको दिखा दूं कि आप देख रहे होंगे कि ये किस प्रकार से उनको कितनी खूबसूरती से सजाया गया है, क्योंकि यह बैल जो है ये बहुत मेहनती होता है। इससे ज़्यादा मेहनती पशु शायद कोई नहीं होता, क्योंकि यह इनके अनेकों काम आता है। जब आप देखेंगे तो ये हमेशा आपको कहीं ना कहीं संघर्ष करते हुए दिखेगा, किसानों की मदद करते हुए दिखेगा। इसलिए अब मैं आपको इनके पास लेके चलता हूँ और इनके पास चल के मैं आपको इनकी खूबसूरती दिखाऊंगा। आपको ये भी बता दूं कि ग्रामीण क्षेत्र में किसानों द्वारा इन बैलों का भी नामकरण किया जाता है, इनको भी बहुत खूबसूरती से सजाया जाता है। यह जानवर इतना अच्छा होता है कि जब इनको नाम से ये किसान पुकारता है तो ये जानवर उनके पास दौड़ के चल जाता है। इतनी अच्छी खुशी होने के बाद भी अगर इनकी पूजा और सम्मान ना किया गया तो ये शायद हमारे लिए एक दुर्भाग्य की बात होती है। चाहे कितनी अच्छे तरीके से गया है, क्या खूबसूरती है, क्या क्या इनको किया जाता है। अभी आप जब देख रहे होंगे यह जो जानवर है इनको यह पत्ती के द्वारा पूरी तरह डेकोरेट किया जाता है, इनको मुकुट लगाया जाता है। जब आप शादियों में देखते हैं तो राजा महाराजा या दूल्हे राजा मुकुट लगाते हैं, उसी प्रकार ये हमारे राजा है और यही महाराजा है, इनको भी एक मुकुट दी जाती है, इनके गले में घंटी बांधी जाती है। ये आप देख रहे होंगे कि यह बांधा जाता है, इनको पूरी तरह इनको रन रौनक किया जाता है, इनके एक एक शरीर को जितनी खूबसूरती से सजाया जाता है उतनी खूबसूरती से यह किसान खुश होता है और कहीं ना कहीं ये पशु भी इनको एक आशीर्वाद देता है। जैसा कि आप मैं आपको बता रहा था कि जब यह जानवर उस चौक जहाँ उनकी एक पूजा हुई थी सामूहिक, वहाँ से जब वो घर पहुँचता है तो उसे जब घर पहुँचने के बाद जो घर की महिलाएं रहती हैं वो उन जानवरों की विधिवत जो एक पूजा पाठ होती है, जो उनका एक धार्मिक रीति रिवाज है, उसके कारण वो उनका तिलक वंदन करते हैं। उस तिलक वंदन के साथ साथ उनके लिए जो एक अच्छी अच्छी पकवान होता है, जो एक अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं, वह भी उनको खिलाया और खिलाया जाता है, जिससे कि वह जो जानवर ने उनकी मदद की है उसके लिए वह उसका धन्यवाद दे सके, आभार व्यक्त करें। गांव की जो है प्रत्येक घर में इस प्रकार की परंपरा चलती है। इस प्रकार का तिलक होता है, उनका पूजन होता है, उनका आरती उतारी जाती है, उनका सम्मान किया जाता है, क्योंकि यह एक परंपरा है, ये बहुत पुरानी परंपरा है, ये बहुत पूर्वजों से चली आ रही है। ये एक भाद्र पश्चिमी की जो अमावस्या पड़ती है, उस अमावस्या के दिन ये पोला पर्व को मनाया जाता है। आप देख रहे होंगे कि जो घर की बड़े बुजुर्ग हैं, उन्होंने जिनने जानवरों लेके आए उनका तिलक करते हैं, दोनों एक दूसरे को तिलक कर रहे हैं, छोटे रहते हैं बड़ों के पैर लगते हैं। इसी प्रकार का हर एक दस्तूर, हर एक परंपरा पूरे जगह एमपी में, छत्तीसगढ़ में, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, ऐसे अनेकों जगह इस प्रकार की परंपरा चलती है। और इस प्रकार की परंपरा के ही कारण आज कहीं ना कहीं यह एक धर्म, यह एक परंपरा आज जीवित है। और मैं आज इस चैनल में जो आपको दिखा रहा हूँ, उस दिखाने का भी उद्देश्य मेरा यही था कि आपको मालूम कर सके कि पोला पर्व क्यों मनाते हैं और किस प्रकार मनाते हैं। जैसा कि ये हुआ, उस प्रकार अब गांव का जो बड़े बुजुर्ग रहते हैं, गांव के लोग रहते हैं, वह भी एक दूसरे को तिलक वंदन करते हैं, एक दूसरे को तिलक लगाते हैं, एक दूसरे का धन्यवाद आभार व्यक्त करते हैं। और छोटे बच्चे जो रहते हैं, जो छोटे लोग रहते हैं, वह भी कहीं ना कहीं बड़े बुजुर्गों का ये जो तिलक रहता है, जो चावल का तिलक रहता है, उसको वो करके एक दूसरे को लगाते हैं और बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेते हैं, बुजुर्गों की दुआ प्रार्थना लेते हैं कि उनके कारण आज यह सब पूरी परंपरा जीवित है। और आज कहीं ना कहीं आज यह जो इतना महत्वपूर्ण पर्व पोला का है, वह आज चल रहा है। अब आप देख रहे होंगे कि यह मेरे वीडियो में जो कि Neeraj Barghat के नाम पर है, आप इसको सहयोग करें, सब्सक्राइब करें और का आप लाइक और कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताएं कि यह चैनल आपको कैसा लगा और यह जो वीडियो आपका पोला से संबंधित था वह आपको कैसा लगा। जैसा भी एक दूसरे को आपने देखे होंगे कि यह जानवरों को लगाया, उसी प्रकार अब प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे को भी तिलक करते हैं, एक दूसरे को तिलक करके भी बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेते हैं, उसी प्रकार जानवरों का कर रहे हैं और वैसे ही बड़े बुजुर्गों को घर घर जाकर भी इस प्रकार का काम करते हैं। इस प्रकार से यह परंपरा चल रही है। देखिए, एक दूसरे को तिलक करते हैं, एक दूसरे से गले लगते हैं, जहाँ बड़े हैं वो गले लगते हैं, छोटे लोग हैं जो कम से कम आशीर्वाद लेते हैं बड़े बुजुर्गों का और ऊपर वाले से प्रार्थना करते हैं कि यह जो फसल थी, इस फसल को अच्छे से अच्छी उपज दे, अच्छी से अच्छी उनको उपज हो, जिससे कि जो उन्होंने फसल लगाए थे वह उनको पर्याप्त मात्रा में मिल सके और यह जानवरों का धन्यवाद और कर्तव्य व्यक्त करें। अब मैं अपनी बात को यहीं से समाप्त करूंगा, यहीं से मैं इस वीडियो को समाप्त करूंगा। यह सब आप देख रहे हैं छोटे छोटे नन्हे बालक भी रहते हैं, छोटे छोटे नन्हे बालक भी एक दूसरे की परंपराओं को निभाते हैं। बड़े बुजुर्ग घर के उन बच्चों की इसकी शिक्षा देते हैं कि कैसे बड़ों का सम्मान किया जाता है। यह आप देख रहे हैं, यह दोनों जानवर इसी प्रकार से मैं आज आपको एक जोड़ी दिखाया हूँ, लेकिन एक दिन यह आएगा पोला का, जब ये आप वीडियो देखेंगे उस दिन आपके गांव में, आपकी हर बस्ती में यह बहुत सारे जानवर आपको दिखेंगे और हर इसी प्रकार से सजे हुए दिखेंगे। इसी प्रकार ये मालिक लोग उनके साथ दिखेंगे और यह जोड़ी दौड़ती हुई दिखेगी और घर में इसकी पूजा पाठ होती हुई दिखेगी। अब मैं आपको बता दिया कि पोला पर्व क्यों मनाते हैं, उसकी दो मान्यताएं हैं। एक भाद्र पक्ष की अमावस्या पड़ती है उसलिए मनाया जाता है, और दूसरी एक परंपरा है किसानों की कि उनका परा ख़त्म हुआ, पूरे गांव का परा ख़त्म हुआ, इन जानवरों ने उनका सहयोग किया, इन्होंने उनकी रात दिन मेहनत की, इनका आभार व्यक्त करना है, इनका धन्यवाद देना है, इनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करना है कि इन्होंने उनकी मदद की। उसी प्रकार शहरों में भी मिट्टी के बैल बनाया जाता है, उनकी पूजा होती है। शहरों में भी लकड़ी के बैल बनाए जाते हैं, उनकी पूजा होती है। और एमपी में कुछ क्षेत्र में, महाराष्ट्र का पूरा, छत्तीसगढ़ का पूरा और कर्नाटक का पूरा, इन क्षेत्रों में विशेष तौर पर मनाया जाता है। पूरे भारत में कहीं ना कहीं किसानों से संबंधित और इन पशुओं से संबंधित कोई ना कोई त्यौहार मनाया जाता है। इसी प्रकार हमारे क्षेत्र में पोला मनाया जाता है और पोला का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण इन किसानों का रहता है। यह जानवर है, संभवतः इनके भी कोई ना कोई नाम रखे गए होंगे। इन जानवरों के भी कोई ना कोई नाम रखे जाते हैं और आज अभी इनका नाम नहीं है तो आज से हम अपना तरफ से, हमारी नीच नीरज जो बरघाट की यूट्यूब चैनल है उसके तरफ से इस जानवर का नाम हम इस मालिक को भूरा के नाम पे देते हैं और हम चाहेंगे कि आप इसका नाम हमेशा भूरा चलाएं। ये पटका भी जानवर है और इसलिए मैं चाहूँगा कि यह जोड़ी के साथ साथ अब मैं अपनी बात को भी यहीं विराज ख़त्म करता हूँ, क्योंकि क्योंकि आप देख रहे हैं कि यह जोड़ी मेरे साथ है। मैं अपने चैनल में आपको के बारे में बताया, इन्होंने मेरी मदद की, मैं इनके प्रति भी धन्यवाद देता हूं कि इन्होंने मेरे कहने पर और आप लोगों के लिए विशेष तौर पर अपनी जोड़ी तैयार की। और पर्व जो होता है पोला का, उसको महत्व क्या है उसको बताने में इन मालिकों ने मेरी मदद की। मैं इनका भी इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से धन्यवाद देता हूं। अपनी बात को यहीं समाप्त करूं उसके पहले आपसे अनुरोध और निवेदन करता हूं कि मेरे इस चैनल Neeraj Barghat को यूट्यूब में सर्च कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स करके मुझे बताइए कि पोला क्यों मनाते हैं, आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं अपनी बात को यहीं समाप्त करूं। जय हिंद, जय भारत, जय बरघाट, जय किसान।